एसएमटीपी का पूरा नाम होता है simple mail transfer protocol.
Hello दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan_infotech चैनल।
दोस्तों, ट्रिपल सी और कंप्यूटर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की सीरीज का यह तेईसवां वीडियो है और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे 25 क्वेश्चन और उनके आंसर, जो कि ट्रिपल सी और कंप्यूटर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की दृष्टि से अति आवश्यक हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का एक कॉम्बिनेशन है जो कंप्यूटिंग डिवाइसों के बीच सूचना के आदान प्रदान की सुविधा प्रदान करता है। Network, peripheral, expansion board, digital device. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा आपको कमेंट करके बताना है। इसी तरह दोस्तों इस वीडियो में 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसके दो या चार ऑप्शन हो सकते हैं। उन दोनों या चारों ऑप्शन में से कोई भी एक सही आंसर आपको कमेंट करके बताना है। यदि आपको किसी भी प्रश्न का आंसर नहीं आता है तो आपको इंतजार करना है, दो या चार सेकंड के बाद मैं उस प्रश्न का आंसर दूंगा। तो फटाफट इस प्रश्न का आंसर दीजिए। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, नेटवर्क। अगला क्वेश्चन है, सभी वेब एड्रेसेज निम्न में से किससे शुरू होते हैं? H T P, H T T P colon double forward slash, F T P colon double forward slash, W W W. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। इस प्रश्न का सही आंसर है option number two, H T T P colon double forward slash. अगला क्वेश्चन है, एस एम टी पी का पूर्ण रूप है small mail transfer protocol, server mail transfer protocol, short mail transfer protocol, simple mail transfer protocol. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। इस प्रश्न का सही आंसर है option number four, simple mail transfer protocol. S M T P का पूरा नाम होता है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए सभी पद स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से संबंध है सिवाय खाली जगह है के worksheet, cell, formula, virus deduction. इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा ऐसा इसमें पद है जो स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से मिलता जुलता नहीं है। इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या है फटाफट कमेंट करें दोस्तों।
इस प्रश्न के लिए सही आंसर है option number four, virus detection. अगला क्वेश्चन है, आउटलुक एक्सप्रेस 2010 खाली जगह का मुख्य उत्पाद है। खाली जगह में आपको भरना है। ऑप्शन है गूगल, याहू, माइक्रोसॉफ्ट, आईबीएम। इन चारों में से सही ऑप्शन कौन सा यहाँ पे भरा जाएगा जो कि इस प्रश्न को सही करेगा? तो फटाफट इस प्रश्न के लिए आंसर बताएं दोस्तों। इस प्रश्न का सही आंसर है option number three, Microsoft. Outlook Express 2010 Microsoft का मुख्य उत्पाद है। अगला क्वेश्चन है, हार्ड डिस्क ड्राइव का खाली जगह स्टोरेज माना जाता है। Flash, non volatile, temporary, non permanent. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या है? फटाफट हमें कमेंट करें। इस प्रश्न का सही आंसर है option number two, non volatile. Hard disk drive का नॉन वोलेटाइल स्टोरेज माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, शॉर्टकट्स और अन्य विशेष कार्यों के लिए खाली जगह की और कीज के साथ कॉम्बिनेशन में प्रयोग किया जाता है। Control alt, function toggle, delete insert, caps lock, num lock. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या है? फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। इस प्रश्न के लिए सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, कंट्रोल और अल्ट। शॉर्टकट और अन्य विशेष कार्यों के लिए कंट्रोल और अल्ट कीज के साथ अन्य कॉम्बिनेशन में प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, खाली जगह और खाली जगह सर्वाधिक सामान्य इनपुट डिवाइस हैं। इन दोनों खाली जगह पे आपको आने वाले चार ऑप्शन में से ऑप्शन को भरना है। Microphone, printer, scanner, monitor, digital camera, speakers, keyboard, mouse. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा? फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। इस प्रश्न के लिए सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, कीबोर्ड और माउस सर्वाधिक सामान्य इनपुट डिवाइस हैं। अगला क्वेश्चन है, नए नाम सहित या नए लोकेशन पर किसी विद्यमान फाइल को सेव करने के लिए आपको खाली जगह कमांड का उपयोग करना चाहिए। Save, save and replace, save as, new file. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या है? कमेंट करके बताएं।
इस प्रश्न के लिए सही आंसर है option number three, save as. नए नाम सहित या नए लोकेशन पर किसी विद्यमान फ़ाइल को सेव करने के लिए आपको सेव एज कमांड का उपयोग करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, किसी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड को जोड़ने के लिए शॉर्टकट कुंजी है। Control plus N, control plus O, control plus M, shift plus N. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या है? फटाफट कमेंट करें। इस प्रश्न का सही आंसर है option number three, control plus M. किसी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड को जोड़ने के लिए कंट्रोल प्लस एम शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट्स की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है। Motherboard, coordination board, control unit, arithmetic logic unit. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या है? फटाफट हमें कमेंट करके बताएँ दोस्तों। इस प्रश्न का सही आंसर है option number three, control unit. अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर जिसने आसानी से इंस्ट्रक्शन समझ लिए हैं उसे खाली जगह कहते हैं। User friendly, information, word processing, icon. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा? फटाफट हमें कमेंट करें दोस्तों कि इस क्वेश्चन के अंतर्गत इस चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन भरा जाएगा। इस प्रश्न के लिए सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, यूजर फ्रेंडली। कंप्यूटर जिसने आसानी से इंस्ट्रक्शन समझ लिए उसे यूजर फ्रेंडली कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, सामान्यतः दिनांक किस फॉर्म में प्रविष्ट की जाती है? D D M M Y Y, Y Y D D M M, M M Y Y D D, M M D D Y Y. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या है? फटाफट कमेंट करें। इस प्रश्न का सही आंसर है option number four, M M D D Y Y. अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा व्यू केवल टेक्स्ट डिस्प्ले करता है? Slide sorter view, slide show, outline view, notes page view. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा? फटाफट हमें कमेंट करें।
इस प्रश्न का सही आंसर है option number three, outline view. अगला क्वेश्चन है, वर्तनी संबंधी त्रुटि को किस रंग की लाइन से दर्शाया जाता है? मींस टाइपिंग करते वक्त अगर जो स्पेलिंग मिस्टेक हो रहा है तो उसके नीचे किस रंग से लाइन को दिखाया जाता है? लाल, बैगनी, पीले, नीले। इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या है? फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन, लाल। अगला क्वेश्चन है, सर्वर वे कंप्यूटर हैं जो खाली जगह से कनेक्टेड दूसरे कंप्यूटरों को रिसोर्सेज प्रोवाइड करते हैं। Network, main frame, super computer, client. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा? फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, नेटवर्क। सर्वर वे कंप्यूटर होते हैं जो नेटवर्क से कनेक्टेड दूसरे कंप्यूटरों को रिसोर्सेज प्रोवाइड करते हैं। अगला क्वेश्चन है, हार्ड डिस्क की क्षमता मापी जाती है पेंटियम में, साइएक्स में, गीगाबाइट में, एएमबी में। इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा? फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। इस प्रश्न के लिए सही आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, गीगाबाइट यानी कि जीबी में। अगला क्वेश्चन है, सीपीयू से कंप्यूटर के सभी अंग ऑपरेट होते हैं तथा जिस प्रणाली से यह काम होता है वह कहलाती है। CU, mouse, operating system, keyboard. इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा? फटाफट कमेंट करें। इस प्रश्न के लिए सही आंसर है option number three, operating system. अगला क्वेश्चन है, रैम को कहा जाता है वोलेटाइल, अस्थायी मेमोरी, अस्थायी, एक व दोनों। इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा? फटाफट कमेंट करें। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, एक व दो दोनों। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के मेन मेमोरी के भाग हैं सीपीयू, रैम, रोम, एक व दो दोनों। इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा? फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों।
इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, एक व दो दोनों, यानी सीपीयू और रैम। अगला क्वेश्चन है, ज्ञात सॉफ्टवेयर बग के लिए रिपेयर जो सामान्यतः इंटरनेट पर बिना चार्ज के उपलब्ध होता है उसे खाली जगह कहते हैं। इस खाली जगह में आपको भरना है। ऑप्शन इसके नीचे है वर्जन, पैच, ट्यूटोरियल, फैक्ट। इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। इस प्रश्न के लिए सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, वर्जन। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर डेटा एकत्रित करते हैं, इसका अर्थ है कि वे प्रयोक्ताओं को डेटा खाली जगह करने देते हैं। प्रेजेंट, इनपुट, आउटपुट, स्टोर। इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा फटाफट कमेंट करें दोस्तों। इस प्रश्न का सही आंसर है option number two, input. Computer data एकत्रित करते हैं, इसका अर्थ है कि वे प्रयोक्ताओं को डेटा इनपुट करने देते हैं। अगला क्वेश्चन है, हैंडआउट में हेडर या फुटर जोड़ने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? Slide master, handout master, title master, ये सभी। इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। इस प्रश्न के लिए सही आंसर है option number two, handout master. अगला क्वेश्चन है, खाली जगह है सबसे पहले एक प्रकार की अस्थायी मेमोरी है जो स्टार्टअप के लिए कंप्यूटर को जिनकी ज़रूरत होती है उन सभी इंस्ट्रक्शन को होल्ड करती है और पावर बंद करने पर यह इरेज नहीं होती। RAM, handout master, title master, ROM. इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या होगा फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा एक ऑप्शन है जो इस क्वेश्चन के पहले खाली जगह में भरा जाएगा और इस लाइन को पूरी हो जाएगी। तो फटाफट हमें कमेंट करें। इस प्रश्न का सही आंसर है option number four, ROM. ROM एक प्रकार की अस्थायी मेमोरी है जो स्टार्टअप के लिए कंप्यूटर को जिनकी ज़रूरत होती है उन सभी इंस्ट्रक्शन को होल्ड करती है और पावर बंद करने पर यह इरेज नहीं होती।
अगला और आखिरी क्वेश्चन है, इसमें कंप्यूटर का कौन सा अनिवार्य भाग नहीं है? मॉनिटर, स्कैनर, रैम, माउस। इस प्रश्न के लिए सही आंसर क्या है? फटाफट हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। इस प्रश्न का सही आंसर है option number two, scanner. Scanner computer का अनिवार्य भाग नहीं है। इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में आपने देखा 25 क्वेश्चन जो कि ट्रिपल सी और कंप्यूटर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की दृष्टि से अति आवश्यक थे। ऐसे ही रोज आप क्वेश्चन और नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर करिए। मिलते हैं दोस्तों आपको न्यू नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।